अधिए नमस्कार दोस्तों आप सभी का हार दिख स्वाकत है हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थी रियल पेल्ट है तो दोस्तों आठ बात करेंगे कीरे की देखें कीरा जादतर लोगों को बहुत पसंद होता है कच्छे सलात के रूपे हमारे भारती समाज में बहुत जादा ख दिखाते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे न्यूट्रियंट्स भी होते हैं खास तौर से यदि हम गर्मी के मौसम में इसका सेवन करते हैं तो शरीर को ठंड़क का हैसास होता है और इसमें विटामिन के एंटी आक्सिदेंट और दिमाग को सेहत मन्त रखने वाले बहुत सार जाहिए कि सभी जो भी खाद्य प्रदारत हैं उनमें कुछ न कुछ कॉम्बिनेशन का ध्यान जरूर रखना चाहिए और यही आयरवेद बताता है और देखिए बहुत सारी चोटी चोटी बीमारिया हमें रॉंग फूड कॉमिनेशन की वजह से भी हो जाती है तो कोशिश क करें कि आप विशीश चीजिसों का प्र guard की ऑसके थे लिखोगात आप सारी समस्याओं से बहुत सारी बिमारियों से बच से सब्सें पहले चीजर्पिंबिक तो आप करें लेकिन रात में इसे कभी भी नहीं करना जाए देखिए पहली बात तो इसमें यह कि बहुत जादा को दिтесь ब्लावा इसके अंदर एक बड़ा पावर्फुल इनग्रींट्स होता है जिसे कुकर बिटा सीन कहा जाता है और यह गयाँ सोने में disturbance पैदा करता है तो जिन लोगों को भी digestion की दिक्कत है रात में बिलकुल भी खीरा ना खाए और कहा भी जाता है कि दिन में खीरा हीरा है और रात में ये उतना ही नुकसान दे हैं तो हमेशा दिन में खीरा खाएं इसके अलावा खीरा खाने के बाद कुछ ऐसी विशेश चीज कुछते हैं कि क्या हम खीरा खाने के बाद दूद ले सकते हैं अगर हम दोनों के तासीर की बात करें तो देखे खीरे की तासीर ठंडी हो जाती है क्योंकि बहुत सारा इसमें पानी होता है लेकिन अगर हम साथ में दूद लेते हैं तो दूद की जो तासीर होती है वो गर्म पूद्धू से बनी हुई चीज या तो खीरे के साथ न खाएं और कभी भी खीरा खाने के तुरंत बाद न खाएं आपको दूद लेना है तो खीरे खाने के कम से कम आधा या एक घंटा के बाद ही खाए आने था खासी जो खाव और पेट में डिजेशन की समस्या हो सकती है गरीमे में लोग क्या करते हैं कि लसी बीना बहुत पसंद करते हैं लेकिन यदि आपने सलात के रुप में खीरा खाया है तो आप साथ में यदि उसके पीछे लसी पी लेते हैं तो यह आपके पेट को खराब कर सकती है और आपके पेट सम्मधित परशानियों का कारण बन सकत इसलिए खीरा काने के तुरंद बाद लसी कभी भी नहीं पीना चाहिए इसके अलावा एक सबसे जो जरूरी चीज है वो है पानी देखे एक तो खीरे में अल्रेडी 90% पानी होता है उसके बाद यदि आप पानी पी लेते हैं तो इसकी वज़े से दिक्कत क्या होता है कि जो खीरे के जो न्यूट्रियंट्स होता है वो सही रंग से आपकी बॉड़ी में एब्सॉर्ब नहीं हो पाते हैं जिसकी वज़े से क्या होता है कि पाचन संबंदिय और पेट संबंदिय दिक्कते हो जाती है और खीरे के जो पोशक तत्र हैं उनको भी हानी पहुसते हैं और आपने देखा हूँ कि बहुत लोगों को उल्टी, दस्ट और बार-बार उनको आप कह सकते हैं कि मोशिन जाने की समस्या भी हो जाते हैं यदि वो खीरे के तुरण दूपर पानी पीले तो और प्राचीन काल स मऄरिती में बताया जाता है कि कभी भी आपको खीरे के उपर पानी नही मिलेंगे और दूसरा आपका 700 बहुत जाद बिगर जैगा के अलावा एक जो बहुत इंपोर्टन चीज है जो खीरे के साथ नहीं कानी चाहिए वो है टमाटर देखिए लोग बहुत जादा आजकल पसंद करते हैं कि बहुत सारे डिफरेंट बिराइटीज और कलर्स के सैलेट्स हों लेकिन जब हम खीरे और टमाटर को एक साथ मिलाकर खाते हैं तो यह माई डाइजेस्टिस सिस्टम को नुकसान पहुचाता है खास कर बहुत लोग यह भी करते कि खीरे टमाटर और प्याज को मिलाकर आप दही मेरायता बना लेते हैं यह तो सबसे गलत फूर कॉम्बिनेशन है और इस तरह का जो कॉम्बिनेशन होता है वो आसिट का फॉमेशन करता है ब्लोटिंग का कारण बनता है स्किन इलर्जीज कर सकता है तो ध्यान रखें कि आप ऐसे विरुद आहार वाली चीजों को कभी भी मिलाकर ना खाएं और इनका सबसे बड़ा नुकसान होता है कि अलग अलग तरह की जो चीजों होते हैं वो हमारे पेट में जाकर अलग अलग तरीके से रियाक्ट करते हैं पाचन के दरान तो देखें इसमें से कुछ चीजें आसानी से पचने वाली होते हैं लेकिन कुछ चीजों को पचने में समय communismी में लगता है अब इन दोनों चीजों को जो हम एक साथ मिला कर खाते हैं तो दोनों को पचने का जो समय हैं वो अलग-अलग हैं खीरा पेट के लिए हलका होता है और टमाटर भारी होता है तो उसको 95 शरीर को समय जादा लगता तो क्या होता है कि जो खीरे के न्यूटियेंट्स है वो सही रंग से हमारी बॉड़ी एब्जॉल नहीं कर पाती है जिसकी वज़े से पाचन संबंदी दिक्कत हो जाती है और ज जिस्चित रूप से जो खीरा है वो आपके लिए ही रहेगा तो दोस्तो आशा करती हूं आपके जोटी सी जानकारी पसंद आई होगी ऐसी रोचिक जानकारी के लिए क्रिपे आप हमारे चानल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेर करना ना भूलें तो फिर मिलते है है अब्सक्तर गईली